तो अभी हम आज के हैं रूम में कैमरा ऐसे हिल रहा है कि बहुत जादा ठान लग रही है आपको पता है कितनी जाद़ स्नौ हो गई थी वहां से निकलना पड़ा मुझे मालम था कि अभी पड़ रही है तो आगे जाके बारिश जूर होगी क्योंकि जहां स्नौ होती है वहां पास पास बारिश जूर होती है तो वही बात होगी जैसे हम वहां से निगले थोड़ी आगे गए तो बारिश टाट होगी इतनी जादा तेज बारिश थी जल्दी जल्दी वहां से निगले अभी मैं आपको दिखाता हूं कि बाहर कितनी तेज बारिश है तो गोप्रो तो म पूरी ठंड हो चुकी है बाई सब यहान पर तो कपड़े चेंज करते हैं और सबसे पहले का करते हैं चाई उटर करते हैं वक्की सारे कम बात में अभी हम जा रहे हैं बाहर कुछ खाने के लिए देखेंगे तोड़ा बहुत गुम कराएंगे साथ में मालोड जलते हैं पारीश Bridge हुई है तो सोचा है कि बाहर चलते हैं कुछ खा के आते हैं बाहर जाके आज बाहर से खाएंगे, जो भी खाएंगे, बहुत ज़रा ठंड लग रही थी, तो अभी तो ठीक है, अभी मोसम सही है, थोड़ा बदब, अपनी पाइक लगी हुई है, कितनी ज़रा गंदी हो रखी है, इसको नहीं लेके जाएंगे, हम लोग पैदली जाएंगे, दो नहीं और बाइक हम वहीं शोड़ जाएंगे, क्योंकि जहां बिल्कुल पास में है, मारोड, इसचे है और मनाली, और आगे जिस साइड हम पैदल चर रहे हैं, उस साइड है, मारोड जाएंगे, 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 वह क्या हुआ है तो भी इस वक्त हम मालोड पे हैं जो सारा पीशे है मालोड यह है आज तरह ग्रीब ग्रीब सुब्य हम खा रहे हैं जहां पर एक चाठ और एक की चाठ चाठ टीकी चाठ टीकी प्रेट बड़ गया यार इतना सा खाया बस सुब्य सो कुछ खाया नहीं था तो को बाद गालू टकी गाई और एक चाट खाई और अभी कुछ और कुछ खाया नहीं लेकिन पेट पर गया भी और ही कुछ खा लेंगे और मैं अपको भी पूरे माल रोड के अभी दर्शन कर वाता हूँ दर्शन पुरे माल रोड के पता नहीं क्यों मुझे ना पहाड़ों में एक चीज ना बिलकुल कॉमन सी लगती है कि कहीं भी चले जब माल रोड सेम ही होते है तो इंट्रेस्टिंग इतना होता नहीं है बस अलग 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 प्लेसिस एक्सप्रोर करते रो फिर सही है लेकिन अगर माल रोड गूमना है तो मुझे ना बिलकुल अच्छा नहता है मुझे मुझे मिदा नहीं आता है अकेले में खास करकी दिखाता हूं मैं आपको क्या चल रहा है माल रोड पे तो मुझे में बिचारे को टाइपटीज आ है इस चोटी सी उमन में टाइपटीज है देख लो हाल देख लो अजकल के लोंड उगा पता नहीं क्या हाला इनका तो खाने से पहले मैं च्छे नहीं कहूंगा मैं उपर नहीं खाऊँगा इस तो देख लो सारा कुछ जो मर्च जिलेबी गोल क्यो होती है कमेंट करके बताना क्या क्या है जो भी मेरी प्लाइनिंग होती है, जितनी भी मैं राइज करता हूं, हर क्छीज की प्लाइनिंग करके मैं राइज करता हूं, करता हूं, कि कहां कितना खर्चा खर्चाना है, कहां कितना खर्चाना है, अगर मैं सारा खर्चा एक ही राइड पे कर दूंगा, शोपिंग करके चला जाऊँगा तो आनिवायाज। कि लॉंग तक कि लॉंग से भी आगे 6 किलॉमेटर की अमने तो बहुत जादा मज़ाया रास्ते में आते आते तो अटल टर्नल के पास स्नो फाल हुई बारिश इतनी फास्ट हुई सारा कुछ फिर्ट कुछ मल की बहुत जादा मज़ाया ओगा आज राइड करना क्योंकि इसन पहली बार देखी है जो इनसाने पहली बार सुनो देखी होती ना उसको एक अलगी फील होती है क्योंकि मदा बहुत आता है बर्फ में और आज बहुत जादा थक चुके हैं तो अब वीडियो भी काफी लंबी हो चुकी है तो इस वीडियो करते हैं यहीं पे क्लोज अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना कमेंट करना शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना कमेंट करके जरूर बताना की आपको कौन सा पार्ट ज्यादा बढ़िया लगा मिलता हूं आपको नेक्स वीडियो में तिल डान बाबे टेक क्यर करें दिए करें आपको करना के देशा है यहां बाब कामें जाने मिलो नहीं आज़ आज वाज़ कोई बन नहीं से सवी है